हेलो गाइस, स्वागत है prem ka rasoi and tips and vlog में। तो गाइस, आज हम बनाएँगे ढाबा स्टाइल मिक्स छोले। ये छोले बहुत टेस्टी बन के तैयार होता है। ये छोले हम बहुत कम समय में बना के तैयार करेंगे। घर के जो मसाला है उसी से हम बनाएँगे। इसी के साथ हम वीडियो को स्टार्ट करते हैं, लेकिन स्टार्ट करने से पहले जिन लोगों ने हमारे चैनल को पहली बार देख रहे हैं वो लाइक सब्सक्राइब करना ना भूलें। मेरी रेसिपी पसंद आई होगी तो अपने दोस्तों के पास शेयर करें और बेल आइकन ज़रूर दबाएँ कि हमारा रेसिपी आपके पास तक पहुँचता रहे। ये हमने चना एक रात के लिए भिगो दिए थे। ये काबुली चना है, ये राजमा है, ये काला चना है। अब ये हमारा बढ़िया से फूल गया है, हम साफ़ पानी से इसको धो लिए हैं। अब ये हम कुकर में डाल के सीटी लगाएँगे। कुकर में राजमा डाल दिए हैं, अब इसमें हम पानी डालेंगे। पानी हम राजमा से आधा इंच ऊपर डालेंगे। एक चम्मच नमक डालेंगे, एक चम्मच हल्दी डालेंगे और इसको हम मिला लेंगे। मिला के हम गैस पे बैठाएँगे, एक सीटी आने को इंतज़ार करेंगे। एक सीटी आ जाएगा तो हम गैस के फ्लेम कम कर देंगे, आधा घंटा तक इसको कम करके पकाएँगे। हमारा आधा घंटा हो गया है चना बॉयल करते हुए, तो हम देख लेते हैं कि चना हमारा पका है कि नहीं। तो देखिए हमारा कितना फाट गया है पाक के चना, परफेक्ट हुआ है, ऐसी होना चाहिए। अब इसका मसाला हम तैयार कर लेते हैं। दो बड़ा साइज प्याज को बारीक बारीक चॉप किया है। ये अदरक है उसको भी हम बारीक बारीक कुच लिए हैं। लहसुन है उसको भी कुच लिए हैं। दो मिर्ची को हम बारीक बारीक काट लिए हैं। ये तीन टमाटर लिए हैं, इसको भी हम ग्राइंड करेंगे। टमाटर को हम मिक्सी के जार में इस तरह से बड़ा बड़ा काट के डाल लेंगे। बड़ा बड़ा इसलिए डाल रहे हैं कि इसको हम ग्राइंड करेंगे। अब इसमें हम कोई मसाला नहीं डालेंगे, सिर्फ टमाटर को हम ग्राइंड करेंगे। टमाटर को हमने ग्राइंड कर लिया है। गैस पे कढ़ाई रखेंगे। कढ़ाई बढ़िया से गर्म हो गया है। अब इसमें हम सरसों तेल डालेंगे। तेल बढ़िया से गर्म हो जाएगा तो एक छोटा चम्मच जीरा डालेंगे, दो सूखा मिर्ची डालेंगे। सूखा मिर्ची डालने से सब्जी को टेस्ट और बढ़ जाता है।
एक बारीक कटी हुई ग्रीन मिर्ची डालेंगे। साथ ही साथ हम अदरक डाल के 10-12 सेकेंड इस तरह से हम चला लेंगे। उसके बाद हम लहसुन डालेंगे। लहसुन डाल के साथ ही साथ प्याज डाल देना है। हमारा कैमरा ख़राब हो गया था, हम दिखा नहीं पाए। देखिए हमने प्याज डाल के इस तरह से हल्का गोल्डन ब्राउन भूज लिया है। इसी तरह से आप लोग को भी भूज लेना है। उसके बाद हम एक चम्मच हल्दी डालेंगे। एक चम्मच लाल मिर्ची पाउडर डालेंगे। साथ ही साथ हम टमाटर के पेस्ट डाल के इस तरह से भूज लेंगे। गैस के फ्लेम तेज़े रखना है। गैस के फ्लेम तेज़े रख के भूजेंगे तो मसाला हमारा जल्दी भुजा जाएगा। टमाटर के पेस्ट डाल के एक चम्मच हम गरम मसाला डालेंगे। एक चम्मच के लगभग कश्मीरी मसाला डालेंगे। डाल के इसको सभी मसाले को हम बढ़िया से इस तरह से चला लेंगे। गैस के फ्लेम तेज करके भूज रहे हैं तो लगभग हमारा अभी चार मिनट हुआ है। तो देखिए मसाला हमारा भुजा गया है, किनारे किनारे तेल छोड़ दिया है। अब इसमें हम थोड़ा सा और पानी डालेंगे। पानी डाल के हम इसको मसाला को बढ़िया से पकाएँगे, क्योंकि मसाला बढ़िया से पकेगा तभी हमारा छोला से टेस्ट बढ़िया आएगा। तो थोड़ा सा हम पानी डालेंगे। उसके बाद हम इस तरह से चलाते हुए पानी को सुखा लेंगे। पानी इसमें का कम हो जाएगा तो छोड़ना नहीं है, चला चला के इस तरह से मसाला बढ़िया से भूज लेना है। तो देखिए हमारा कितना बढ़िया मसाला भुजा गया है। कढ़ाई से हमारा तेल छोड़ दिया है। एक मिनट के लगभग और इसको हम भूजेंगे। तो देखिए हमारा मसाला एक मिनट और लगभग हो गया है। किनारे में कितना तेल दिखाई दे रहा है, इसका मतलब हमारा मसाला बढ़िया से पक गया है। अब इसमें हम राजमा डालेंगे। राजमा डाल के पहले हम इसको मिलाएंगे, कम बेसी होगा तो मिलाने के बाद हम पानी डालेंगे। छोले मिक्स हो गया है, लेकिन छोला हमारा हल्का गाढ़ा लग रहा है, तो आधा गिलास के लगभग हम इसमें पानी डाल के दोबारा मिला लेंगे। अपना टेस्ट के अकॉर्डिंग गाढ़ा पतला छोले बना सकते हैं, लेकिन थोड़ा गाढ़ा रहता है तो टेस्ट और बढ़िया लगता है छोले का। छोले बढ़िया से मिला लिए हैं, पानी भी इसका परफेक्ट डाला है। अब इसको हम ढक के खौलाएंगे। ढक्कन खोल के देख लेते हैं कि राजमा हमारा खौला है कि नहीं। तो देखिए हमारा राजमा कितना बढ़िया से खौल रहा है। राजमा में दो चम्मच के लगभग हम मीट मसाला डाल लेंगे। मीट मसाला डाल के हम इस तरह से बढ़िया से मिक्स कर लेंगे। एक मिनट के लगभग और इसको हम पकाएंगे, ज़्यादा नहीं पकाना है मीट मसाला डालने के बाद।
गैस के फ्लेम कम करके एक मिनट के लिए हम ढक देंगे। तो देखिए हमारा एक मिनट के लगभग हो गया है। गैस को हम बंद कर देते हैं। देखिए हमारा कितना बढ़िया राजमा बन के तैयार हुआ है। तो लीजिए हमारा ढाबा स्टाइल छोले मिक्स बन के रेडी हो गया है। तो मेरे तरीका से एक बार आप लोग राजमा छोला ज़रूर बनाइएगा, आप लोगों को ज़रूर पसंद आएगी। तो इसी के साथ हम मिलते हैं अगला वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय।